हेलो एवरीवन, आज डेट है फोर्थ ऑफ AUGUST 2021 और The Hindu News Analysis में आपका स्वागत है। इस Video में हम The Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। इस Newspaper की pdf का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है या फिर आप direct Telegram channel Volcano IAS Academy को सर्च करके वहां से भी pdf को डाउनलोड कर सकते हो। फर्स्ट न्यूज मैप बेस्ड, और आज आपका क्वेश्चन है कि आपको स्विट्जरलैंड जो कंट्री है, एक लैंड लॉक कंट्री है स्विट्जरलैंड, और इसकी लोकेशन के बारे में आपको बताना है कि स्विट्जरलैंड किस किस के साथ में अपनी बॉर्डर शेयर करता है। The Hindu की फ्रंट पेज पर न्यूज़, फर्स्ट न्यूज है सीबीएसई ने टेंथ क्लास के रिजल्ट जारी किए जिसमें 99% जो स्टूडेंट हैं उन्होंने इस एग्जाम को पास किया है। सेकंड न्यूज़, पार्लियामेंट का मानसून सेशन चल रहा है और उसको लेकर के जो अपोजिशन पार्टी के लीडर्स हैं वो उसमें विरोध कर रहे हैं। विरोध करने के कई कारण हैं, जैसे कि हमारे India में पेट्रोल और डीजल के प्राइजेज हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। इसके अलावा फार्म बिल को लेकर के जो प्रोटेस्ट चल रहा है उसको लेकर के, और नेक्स्ट जो प्रेजेंट टाइम में एक मेजर इशू सामने आ रहा है वो है पेगासस स्पाईवेयर। इसराइल कंपनी का, इसराइल एनएसओ कंपनी का पेगासस स्पाईवेयर, जिसके ऊपर ये आरोप लगाया जा रहा है कि उसका यूज़ किया जा गया है बहुत सारी जो मेजर पर्सनैलिटीज़ हैं हमारी कंट्री की, उनकी पर्सनल इंफॉर्मेशन जानने के लिए। नेक्स्ट न्यूज, दिल्ली हाई कोर्ट में एक पिटीशन दर्ज, दर्ज होती है और उस पिटीशन को लेकर के दिल्ली हाई कोर्ट ने यूनियन और दिल्ली गवर्नमेंट से पूछा है कि इस पिटीशन का क्या आंसर दिया जाना चाहिए। पिटीशन में पूछा गया कि जो गवर्नमेंट है उसको door to door vaccination programme start करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे सीनियर सिटीजन्स हैं जिनको बहुत सारी डिजीज हैं। जैसे कि ये पिटीशन जिन्होंने जारी की वो आर्थराइटिस से पीड़ित हैं, तो वो कोविड सेंटर ना जा करके वैक्सीनेशन नहीं लगवा सकते। तो इसी को लेकर के दिल्ली हाई कोर्ट ने पूछा है कि आप सितंबर तक अपना आंसर दीजिए यूनियन एंड दिल्ली गवर्नमेंट को, और उसके बाद में ये जो पिटीशन है उसका आंसर दिया जाएगा दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा। नेक्स्ट न्यूज, यहाँ देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने फरीदाबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन को बोला है कि आप 23 AUGUST तक जो भी एनक्रोचमेंट है अरावली वाले रीजन में, हरियाणा में अरावली रीजन में जो भी एनक्रोचमेंट है उनको ख़त्म कीजिए। उसके बाद में 25 AUGUST तक जो भी डिमोलिशन आपने किया है उसको लेकर के आपकी जो भी रिपोर्ट है वो आप हमारे यहाँ पर सबमिट कीजिए, और जब आप सबमिट करोगे तो कोर्ट इसका एक रिव्यू करने की कोशिश करेगा। देखो, अरावली वाले रीजन की अगर हम बात करें तो अरावली पूरे वर्ल्ड में सबसे ओल्डेस्ट माउंटेन के रूप में काउंट होता है। अरावली वाला रीजन गुजरात से इसका ओरिजिन होता है, गुजरात से स्टार्ट होता है और दिल्ली में रायसीना हिल्स, जहाँ पर हमारा प्रेसिडेंट हाउस बना हुआ है, वहाँ तक ये फैला हुआ है। प्रेजेंट टाइम में क्या किया जा रहा है कि बहुत सारी हिल व्यू देने के लिए बहुत सारी सोसाइटीज़ डेवलप की जा रही है अरावली वाले रीजन में। लेकिन इसमें ये बार बार ये आरोप लग रहा था कि अरावली में एनक्रोचमेंट की वजह से वहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी है उसको नुकसान पहुँच रहा है, और जो बायोडाइवर्सिटी जब नुकसान पहुँचता है तो क्लाइमेट चेंज इसका मेजर कंसर्न सामने आता है।
इसी को लेकर के शाम ये भी बोला गया है कि देखो जब फरीदाबाद वाले एरिया में एनक्रोचमेंट को दूर किया जा रहा है तो गुरुग्राम जो है वहाँ पर भी जो इलीगल बिल्डिंग्स हैं ऑन पी एल पी ए, ये पी एल पी ए क्या है? पंजाब लैंड प्रिजर्वेशन एक्ट 1900, इसके तहत जिस भी एरिया में जो इलीगल स्ट्रक्चर बनाई गई हैं उनको नोटिफाइड करने की कोशिश की जा रही है गुरुग्राम में भी, ताकि समय के साथ में यहाँ पर भी जो एनक्रोचमेंट हुआ है उसको रिमूव किया जा सके और इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सके। नेक्स्ट न्यूज यहाँ देखिए, नागा पीस प्रोसेस को लगभग सिक्स इयर्स कंप्लीट हो गए हैं। 2015 में ये नागा पीस प्रोसेस साइन हुआ था, ये एग्रीमेंट, और इसी को लेकर के विरोध किया जा रहा है मणिपुर और नागालैंड में। नॉर्थ ईस्ट का सबसे पहले हम मैप देखते हैं, नागालैंड एंड मणिपुर इस वाले एरिया में विरोध किया जा रहा है। कुछ समय के लिए अब बंद किया जा रहा है कि नागा पीस प्रोसेस पर जो काम हुआ था, जो बातें हुई थी, उनको लेकर के कोई भी काम नहीं किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। देखो नागा जो है वो एक कम्युनिटी है, एक ट्राइब नहीं है नागा, मतलब बहुत सारी ट्राइब मिलकर के एक कम्युनिटी बनाती है, वो है नागा कम्युनिटी। हमारे इंडिया जब आज़ाद हुआ उससे पहले ही इस वाले रीजन में ये मांग उठ रही थी, ये जो नागा कम्युनिटी है वो हमारे इंडिया के नॉर्थ ईस्ट वाला पार्ट जिसमें अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, आसाम का थोड़ा सा पार्ट और यहाँ पर म्यांमार वाले रीजन में यहाँ पर नागा कम्युनिटी रहती है और बहुत पहले से ये मांग कर रही है कि इसको एक इंडिपेंडेंट कंट्री के रूप में डिक्लेयर किया जाए। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पर अलग-अलग लोग अपने आप को नागा कम्युनिटी के हेड बताते हैं, जिसकी वजह से गवर्नमेंट इनके साथ में कभी भी डायरेक्ट नेगोशिएशंस कर ही नहीं पाई है। तो ये मेजर इशू है। इसी को लेकर के अगर आप एक कम्युनिटी के एक पार्ट को मनाते हैं तो दूसरा पार्ट उठ करके खड़ा होता है कि हम रियल नागा कम्युनिटी के हेड हैं और हम दोबारा से मांग करते हैं कि एक इंडिपेंडेंट कंट्री यहाँ पर डिक्लेयर किया जाए। तो इस एरिया को लेकर के काफ़ी इशूज हैं, जैसे कि अभी कुछ समय पहले आसाम और मिजोरम में इशू चल रहा है, ऐसे ही सेम इसी तरीके से। तो इस एरिया को कवर करने के लिए यहाँ पर जो भी प्रॉब्लम है उसको सेंट्रल गवर्नमेंट को अपने अंडर ये लगाना चाहिए, यहाँ के लोगों में ये फील आना चाहिए कि we are the part of India. उनको सेपरेशन वाला भाव अगर आएगा तो वो कभी भी इंडिया के साथ में जुड़ाव महसूस नहीं करेंगे। यही मेजर रीजन है कि नॉर्थ ईस्ट के साथ में कनेक्टिविटी बनाने के लिए गवर्नमेंट के द्वारा बहुत सारा वर्क किया जा रहा है। जैसे बांग्लादेश के थ्रू, म्यांमार के थ्रू हम डायरेक्ट यहाँ पर कनेक्टिविटी बनाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि यहाँ के जो लोग हैं वो इंडिया के मेन लैंड कंट्री के साथ में अपना जुड़ाव महसूस करें। तो ये मेजर प्रॉब्लम है, इसी को लेकर के प्रोटेस्ट किया जा रहा है। तो ये नागा जो कम्युनिटी है उसके बारे में आपको ध्यान होना चाहिए।
नेक्स्ट न्यूज देखो, पार्लियामेंट का मानसून सेशन चल रहा है और इसमें यह आरोप लगाया जा रहा है कि सात मिनट के अंदर एक बिल पास करवाया जा रहा है। इसमें यह बोला गया कि शुरुआत के दस दिनों में बारह बिल पास किए गए मानसून सेशन में, और जिसमें से अगर एवरेज माना जाए तो एक बिल को सिर्फ सात मिनट दिए गई। मतलब जो भी बिल है उनको वॉइस वोट के आधार पर पास किया जा रहा है। अपोजिशन जो लीडर हैं उनसे ना तो उनके बारे में कुछ आर्ग्यूमेंट हो पा रहा है, जो मिनिस्टर्स इसको इंट्रोड्यूस कर रहे हैं ना उसके बारे में कुछ क्लेरिफिकेशन दे रहे हैं जो भी बिल पास करवाया जा रहा है। तो अपोजिशन लीडर ने ये बोला है कि पार्लियामेंट को आप कैबिनेट मीटिंग समझने की गलती ना करें। इसके अलावा अगर आप अपोजिशन को किसी भी बिल पर बोलने की अनुमति नहीं दे रहे हैं तो आप उन सिक्सटी परसेंट वोटर्स की जो आवाज़ है उसको रोकने का प्रयास कर रहे हैं जिन्होंने इन पार्टीज़ को वोट दिया है। मतलब डेमोक्रेसी में ये बोला जाता है कि जो पीपल्स की वॉइस है वो मेजर आधार होता है किसी भी चीज़ को स्टेब्लिश करने के लिए। लेकिन जहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर बन रहे हैं अगर वहाँ पर ही पीपल की आवाज़ नहीं सुनी जा रही है तो एक तरीके से अब देखो डायरेक्ट जो पीपल है, हमारी इंडिया की पॉपुलेशन इतनी है कि डायरेक्ट सभी लोग तो पार्लियामेंट में आ नहीं सकते, इसलिए हमारे यहाँ पर इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है। मतलब लोग जो हैं वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं, वो पार्लियामेंट में जाते हैं और वो इनडायरेक्टली पीपल की वॉइस को वहाँ पर उठाने की कोशिश करते हैं। तो पीपल्स की वॉइस को अगर डाइल्यूट करने की कोशिश की जा रही है तो इनडायरेक्टली आप मान सकते हो कि जो डेमोक्रेसी है उसको भी डाइल्यूट किया जा रहा है। नेक्स्ट न्यूज यहाँ देखिए, एक सेकेंड, हाँ, सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है कि गवर्नर की जो पार्डन पावर है ना वो हमारा सीआरपीसी का जो एक्ट है, code of criminal procedure section 433 A को जो, जो कि अंडर जो पावर्स आती है ना उसको डाइल्यूट करने का काम करता है। अब गवर्नर की जो पार्डन पावर है वो आर्टिकल 161 के तहत आती है। प्रेसिडेंट को पार्डन पावर है आर्टिकल 72 के तहत। गवर्नर को जो पार्डन पावर है उसमें मान लो किसी को उम्र कैद की सज़ा होती है तो गवर्नर उसकी उम्र कैद की सज़ा को डाइल्यूट कर सकता है, उसको कम कर सकता है रेमिशन अपनी पावर के अंडर। तो सीआरपीसी जो एक्ट है उसकी सेक्शन 433 ए में ये बोला गया है कि मान लो किसी को उम्र कैद की सज़ा मिलती है तो उसको अगर उसने 14 इयर्स अपनी प्रिजनमेंट को कंप्लीट कर लिया तभी जा कर के उसको पार्डन दी जानी चाहिए। लेकिन गवर्नर की जो पार्डन पावर है उसमें ऐसा कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो अगर गवर्नर अपनी पार्डन पावर को यूज़ करता है तो वो इस सेक्शन को डाइल्यूट करने की कोशिश करता है, ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला है।
नेक्स्ट न्यूज, कोविड नाइन्टीन को लेकर के बोला गया है कि बच्चों में कोविड के जो ट्रेसेज हैं वो देखने को मिले, लेकिन बहुत ही कम समय के लिए, मतलब शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए एक स्टडी में सामने आया है कि हेडेक, फैटिग्यू ये कॉमन सिम्टम्स हैं और शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए बच्चों में ये सिम्टम्स अकर हुए हैं। नेक्स्ट न्यूज, कोविड की वजह से जो भी हमारे वर्कर्स हैं उनकी कंडीशन काफ़ी ख़राब हो गई, क्योंकि लोगों के जो भी एक तरीके से एम्प्लॉयमेंट जो था वो डाइल्यूट हो गया। जब एम्प्लॉयमेंट नहीं रहा तो उनकी इकोनॉमिक कंडीशन वर्सन हो गई। तो गवर्नमेंट को वर्क करना चाहिए कि उनको सोशल सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाई जा सके। हालांकि गवर्नमेंट ने जिस तरीके से डिजिटलाइजेशन को के ऊपर अपने आप को इम्प्रूव किया है, उसकी वजह से अगर गवर्नमेंट कुछ भी इनके लिए इनिशिएटिव लेकर के आती है तो डायरेक्ट इन लोगों के बैंक अकाउंट में या फिर डायरेक्ट इन लोगों को अवेलेबल हो पाएगी। तो जो बीच में मीडिएशन का जो पार्ट है वो तो वैसे ही गवर्नमेंट ने डाइल्यूट करने की कोशिश की है, ताकि जो भी सिक्योरिटी प्रोवाइड किया जाए, जो भी बेनिफिट्स प्रोवाइड करवाए जाएँ, वो डायरेक्ट जो रियल बेनिफिशियरीज हैं उनके पास में वो बेनिफिट्स पहुंच पाएँ। तो सोशल सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए गवर्नमेंट को वर्क करना होगा। सबसे पहले एक सर्वे कंडक्ट करवाया जाए कि किन लोगों को बहुत ज़्यादा मेजरली इफेक्ट हुआ है Covid nineteen second wave first wave की वजह से। नेक्स्ट न्यूज देखो, यहाँ पर इंडिया और पाकिस्तान का जो बॉर्डर एरियाज है उसको लेकर के बोला गया है कि हमारे इंडिया और पाकिस्तान में जो क्रॉस बॉर्डर फायरिंग है वो काफ़ी समय से डिक्लाइन उसमें देखने को मिला है। मतलब जो बॉर्डर में बार-बार फायरिंग होती थी, इसके वजह से मेजर इशू सामने आते थे, उसी जो को लेकर के जो सीज फायर वायलेशन होता था वो अब इसमें काफ़ी गिरावट देखने को मिली है। नेक्स्ट न्यूज, आसाम और मिजोरम में वायलेशन चल रहा है, बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहा है, उसी को लेकर के ब्लॉकेट लगाया गया और मिजोरम में लोगों के पास में जो डेली कंजम्पशन का जो सामान है उसमें ब्लॉकेड की वजह से काफ़ी क्राइसिस देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट न्यूज फॉरेन पेज से, और यहाँ पर ईरान के नए राष्ट्रपति बने हैं और ईरान के जो राष्ट्रपति बने हैं इनके बारे में बोला जा रहा है कि ये जो ईरान के जो नए राष्ट्रपति हैं वो कंजर्वेटिव नेचर के हैं। इनसे पहले जो राष्ट्रपति थे वो लिबरल नेचर के थे और हसन रूहानी, ठीक है, मिस्टर रेजी जो कंजर्वेटिव नेचर के हैं, इससे पहले जो मॉडरेट प्रेसिडेंट हसन रूहानी को उन्होंने रिप्लेस किया है। हसन रूहानी का जो एक लैंडमार्क अचीवमेंट माना जाता है वो 2015 का nuclear agreement Iran and six major powers के बीच में माना जाता है। हालांकि समय के साथ में मिस्टर ट्रंप ने इससे अपने आप को पीछे खींच लिया, जिसकी वजह से ये न्यूक्लियर एग्रीमेंट अच्छे से वर्क नहीं कर पाया। अब प्रेजेंट टाइम में प्रॉब्लम है, यूएस में जब नए राष्ट्रपति मिस्टर बाइडेन बनते हैं 2020 में, तो वो कोशिश करते हैं कि इस न्यूक्लियर एग्रीमेंट को दोबारा से साइन किया जाए, लेकिन इसके ऊपर कोई भी डिसीजन सामने अभी तक नहीं आ पाया है। तो आने वाले समय में होगा, देखना होगा कि क्या रिजल्ट इसमें देखने को मिलता है, कि किस तरीके से जो न्यूक्लियर एग्रीमेंट है उसके ऊपर वर्क किया जाएगा। हालांकि जो प्रेजेंट टाइम के जो प्रेसिडेंट है वो ये बोलते हैं कि हम किसी के पास में एग्रीमेंट साइन करने नहीं जाएंगे, अगर किसी को लगता है, क्योंकि हमने न्यूक्लियर एग्रीमेंट से अपने हाथ पीछे नहीं खींचे थे, हमने जो भी एग्रीमेंट साइन किया था उसके अकॉर्डिंग वर्क भी किया था, बहुत टाइम तक वेट किया था ईरान ने कि जो न्यूक्लियर एग्रीमेंट से यूएस ने हाथ पीछे खींचे हैं वो दोबारा से आकर के इसमें हाथ ज्वाइन करे और इस जो एग्रीमेंट हुआ है उसके ऊपर वर्क किया जाए। ओके, तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। Okay, thank you.